अलो स्टुडेंट्स, तो आज हम लोग रिप्रोड़क्शन के बारे में बात करेंगे, क्लास 10 और बहुत ही इंपोड़न चैप्टर है, बायलोजी का यह चैप्टर 8 है, जो कि आपके टर्म 2 एक्जाम में आने वाले हैं, ठीक है, और हर साल के लिए ही जब भी एक्जाम होता वहाँ सारे सब्सक्राइब यह तो हमस्सक्राइब लेगिनी वाले। पढ़ा क्या है कि Asexual Reproduction से पहले इंट्रोड़क्शन से कोशेंज आ गए कि भाई What is DNA copying? What is importance of variation? Variation क्या होता है? नहीं होगा तो क्या होगा? यह सारे कोशेंज भी आते हैं फेबर में और हम छोड़ की चले आते हैं तो हम पहले क्या करेंगे? इंट्रोड़क्शन बहुत ही कम ताइम में इंट्रोड़क्शन को खुतम करेंगे और फॉरन आएंगे हम लोग Asexual Reproduction पर ठीक है? तो बच्चों जल्दी से सबसे पहले हम लोग कम्प्लीट कर लेते हैं फ्रम ओल्ड वन इस कॉल्ड रिप्रोड़क्शन यह डेफिनीशन है चाहो दाप लिखलो इसको नेकिन उसको समझते हैं जैसे हम हमारे माबाप है ठीक है? हमारे फादर और मदर हैं तो फादर मदर से हम लोग आए तो हम लोग क्या होगा? कि अपर स्पिरिंग हो गा हम लोग उनके इने इने ओफि प्रिंग हुए और इस पिरिफ से ये कहलाता है रिपरदक्शन अगर रुख गया ना पता है आपको रिपरदक्शन की है एक ऐसी चीज catchy एस गैस प्रॉसस हमारे लाइफ प्रोसस जो इस अर्थ की consistency को बनाए रखता है, जो इसके exist करने के पीछे एक यही reason है, कि reproduction हो रहा है भाई, तो कोई भी species extinct नहीं हो, इसके लिए reproduction का होना बहुत ज़रूरी है, कोई भी species गाइब नहीं हो, कोई भी species पूरी तरह से खतम नहीं हो, तो इसको बचाये रखने के लिए, क्य generation continue होते हैं इसी वजह से, अब आप देखो, definition, definition में आपने देखा reproduction की definition, reproduction दो तरह के होते हैं, asexual और sexual reproduction, asexual reproduction में single parents involved होंगे और sexual reproduction में 2 parents involved होते हैं, ठीक है, यानि कि if the single parent is involved in the reproduction, then it is called asexual reproduction, if there is two parents are involved in the reproduction, it is called sexual reproduction, अब बच्चो आते definition हमा रहा होगा है, clear, खतम, definition क्लियर होग इसार, डीरे कॉपिंग क्या होदे, देखो बच्चो, पता है आपको, जब हम, जैसे, for example, हम human की बात कर लेते हैं, तो human में क्या होगा, जब हमारे father और हमारे mother के gamets होते हैं, gamets या इसको germ cell एक ही बात हैं, दोनों, क्या मतलब होता है, पता है आपको, कि जो mother के अंदर female gamets ह cells होते हैं, और father की जो reproductive cells होते हैं, father की और mother के reproductive cells जब आपस में मिलते हैं, बच्चो, तभी हमारा formation होता है, ठीक है, और पता है, इन्ही reproductive cell को ही दूसरे दूसरे नाम से बुलाया जाता है, कभी gamets, कभी germ cell इसी को, तो आप gamets और germ cell नाम सुनके घबराओं मत, यह वही यह reproductive cell, जो आपस में क्या करते हैं, fuse होते हैं, यह मिलते हैं, और हमारा formation ही new organism का formation करते हैं, ठीक है, बच्चो, तो इसका मतलब यह है, कि जब हमारे जो male gamet है, यहाँ फादर का gamet और हमारे mother का gamet, क्या होता है, जब आपस में मिलते हैं, तो एक नए cell का formation हाता, बच्चो, एक reproductive cell हमा जो new cell बनेगा ना, यह समाल लो, यह सेल है, और एक यह सेल है, इन दोनों cell की वजह से, यह दोनों cell आपस में डिवाइड होगा, और डिवाइड होगा एक नए cell बनाएगा, इन नया cell जो है, offspring का cell है, मतलब इसी से हम लोग फिर क्या होंगे, बड़े होंगे, इन्हें उसके ट्रेट्स, दोनों की फीचर रंसफर होते है, दोनों की गुण इसके फाधर के भी और मतर के भी, तो जिवाधर कि नानाम का सबस्ताइब होता है jeans g e n e s jeans जो की बच्चो dna के अंदर होता है इसके अंदर dna का segment ही है जीन क्या है आप से पूच्छ what is jeans तो jeans क्या होते है hereditary material है जो की traits को features को transfer करते हैं from one generation to another generation तो आपको jean की definition मिल गई तो हर jean अलग-अलग character लेके आता है हमारे father और mother में से है ना यानि का eyes clear, hair clear, height सब के लिए लग-लग jeans होते हैं तो बच्चो क्या होता है mother और father दोनों के cell में से jeans लेके आता है character को properties को लेके आता है इसका मतलब ये कहा जा सकता है कि mother की कुछ properties को copy करके इस के अंदर लाए गया है father की कुछ properties को copy करके cell के अंदर लाए गया है तो बच्चो ये ये copy हो रही है, ये gene कर रहा है और gene किसका पार्ट है? DNA का इसका मतलब copy किसकी हो रही है? DNA की हो रही है इसलिए बच्चो इस process को हम लोग बोल देते हैं properties का आना, genes के जरीए से genes के जरीए से properties का transfer होना इस new cell में DNA के दुआरा, या DNA के जरीए से तो इसी process को कहते है बच्चो DNA copying, I hope आपको समझ में आ गया होगा, what is DNA copying? DNA copying is the transfer of traits, या is the transfer of features और properties from parents to the new cell, from parents cells to the new cell by the help of chemical reaction, बच्चो इस जो traits आ रहे होते हैं वो किसकी वजह से? एक chemical reaction चल रहा होते हैं इनके बीच, इसकी वजह से क्या हो रहा है, new features होते हैं वो हमारे cell में आ रहा है बच्चो ठीक है, और इसी को हम कहते है DNA copying, यानि DNA क्या हो रही है, इसके अंदर आ रही है, यानि कि the transfer of the traits, the transfer of the features, by the process of the chemical reaction, taking place by the genes, taking place by the genes, which is present in the DNA, this is called DNA copying, इसको प्चाओ लिख लेना, ठीक है, it is called DNA copying, DNA copying क्लियर होगे मतलब हमारे parents में से properties का हमारे अंदर आना, तो ये copying process होता है, मतलब half chromosomes हमारे mother के, half chromosomes हमारे father के, वो दोनों आते हमारे cell में, तो एक तरह की copy तो हो रही है, copy ही तो आप अपने father, अपने mother की copy ही तो हो आप, इसलिए इसको कहते हैं बच्चो DNA copying, और उसके बाद है निक्स हमारा कुछ तो variation आएगा, बच्चो इस variation को हम लोग पढ़ेंगे और इस variation का क्या importance है, उसको देखेंगे, तो बच्चो variation क्या होता है, clear हो गया, कि variation का मतलब है कि हम जब DNA copying होगी, तो हमारे body के अंदर कुछ features change होंगे, मतलब कुछ चीजें ऐसी हैं, जो different होंगी, इसी को हम क्या बोलते हैं, variation बोलते हैं, अब variation की definition नहीं पूछी जाएगी, पर यह पूछा जाएगा, variation का importance क्या है, अब change आने से हमारा क्या फायता होगा, देखो, माल लो एक person है, ध्यान सुनना, माल लो एक person है, जो South Africa में रह रहा है, माल लो बहुत ज्यादा ही उसको temperature में रहनी किया द जो परसन वहां से उठके आएगा, रहने के लिए पूरी तरह से शिफ्ट होगा, मैनस 10 डिगरी सलसेस पे, उसको कितनी परिशानी होगे उस environment को adopt करने के लिए, लेकिन बच्चों अगर वो रहना शुरू करते हैं, उसे तो बहुत परिशानी होगे, उसे बहुत ज्यादा ह बिल्कुल used to हो जाएंगे, आदत हो जाएगी, आदत हो जाएगी क्या मतलब है, कि वो उस environment को adopt कर लेंगे, क्या कर लेंगे, उस environment को adopt कर लेंगे, उसे रहने की आदत हो गई, मतलब उसके इंतर रिक variation आगे, अब वो South Africa में उस temperature पर जाकर उसके रहने के लिए मुश्किल हो उसके लिए, तो मतलब फर्स्ट और लास्ट जेनरेशनी जो साथवा जेनरेशन अब अच्छो उसके लिए बहुत ज्यादा उसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस आजाएगा, तो variation से क्या फाइदा हुआ, कि हम चीजों को adopt करने लगे, हमने हमारे variation के क्या हुआ, कि हम survive करने chances बढ़ा देते हैं, किस चीज के survival की chances बढ़ा देते हैं, तो बच्छो, importance क्या है variation का, कि it increase the chances of survival, it increase the chances of survival, survive करने की chances को क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं बच्छो, so this is the importance of variation, अब एक example में आप ये चीज़, example भी लिख सकते हैं, ये line लिख करके, कि it increase the chances of survival of any organism, उसके बाद ए type of a sexual reproduction, जो कि बच्छो, यहां पर एक list बनी है, type of a sexual reproduction में, fission fragmentation, regeneration, budding, vegetative reproduction, sport formation, बच्छो, इसमें क्या है, कि सबसे पहला है, fission हमारा, fission का क्या मतला है, fission का मतला होता है, बच्छो, टूटना, break होना, टूट जाना, fission बच्छो, वैसे तो ये unicellular organism, इसमें होता है, बच binary मतलब, दो पर्ट में डिवाइड होंगे हैं पर organism, और multiple में बच्छो, यहां पर, हैणा, dho से जादा पर्ट में, more than two parts में, more than two parts में, बच्छो, binary का example है, binary का example है, बच्छो, amoeba, को न है, amoeba, तो amoeba की body हमाल लेता है, amoeba की body है, और यह दो पर्ट में डिवाइड हो और यहां से यहने अभी मदब बढ़ करके यहां से फॉर्मिशन होगे दो बमी बाका तो भी यह होगा इस प्लास्मोडियम में एक प्लास्मोडियम में अपने आपको दो चार मुल्टीप्ला नीये बना लेता है इसको मौलता है यहाँ पर कुछ बॉड़ी डिजाइन उतने जादे डिवलप नहीं होगे यहाँ पर उतना ज्यादा कॉंप्लेक्स बढ़ता चला जाएगा आगे की तरफ ठीक है कि अपने बॉड़ी को बीच से दो तीन जगह से क्या करते हैं कि अपने बॉड़ा बड़ा है पने वलक्स में कहें तो हम अपने वाड़ में स्वाट हो जाता है तो अपनी बॉड़ी को ड़ए कर लेता है और हर डिवाइड जी नहीं हर डिविजन हर पीस इसका हर 25डव डरा नमी रिजयर रहा कर जाता है इसी कुर्नगर जाता है अब जो भी जो भी पार्ट अलग हुआ है बच्चो वह वापस एक न्यू प्लैनेरिया बना लेगा वापस एक न्यू प्लैनेरिया बना लेगा यह भी यह बना लेगा इसी रहेगा और यह बना लेगा और यह बना लेगा लेगा इस तरह से तु गहने का यह बना लेगा मतलब अपने कटिंग पार्ट को यह जेनरेट कर रहा है एक अब इस बाते तांट कोई का जनरे टरूपाइब कर लिए इसी कहते हैं इसी कहते हैं पलों इस्टारिब वात्फ दो था थिक है कहते हैं उस्के अक्ट प्लिव नियाम में होता है प्लीके इसा के अंदर रिजंडरेशन में टाक प्लीनhertz इक इक आव्ट एक आउट ग्रोथ होता है अब अपने आलू में ल१ा छुट-टे बस का ओट दिकल द्रे डिक्रोथник क्या हो तो हुथ बाड़ होता है यहां पर एक बड़ निकल जाता नहीं के बड़ होता है इसके बड़ क्या होता है शाइस अनुग बड़ बड़ा होते उतोchts lost English वालेका कि यह वाला जो पार्ट है बहुत लूज पड़ जाते हैं जिस वाजी क्यों होगा यह थोड़ा सब ना ऐसा होता है और यह क्या हो डिटाइच होगे है नीचे चला जाएगा जबीग फिर से दूसरा रा बनाना है स्टार्ट हो जाएगा यहां से तो हाइडरा में क्या हो बढ होगे लिटाइच होगे अपने बोड़े तो हम लोग क्या बडिग बना लेते हैं यह जनरली बच्छो किस वाट है बडिंग का पार्ट बडिंग में आगए अब को ठीक और नेक्सतर मारा वेजी जी तुटिटीव प्रोपागेशन यह तरगा समझाब कर्स है क्यूंकि और बहुत जल्दी करने की वोईश करेंगे फिली होसके हम आपका स्लेबस क्रेंगे समय एक हमारा साथ क्लाइगा थे कोर्ण थी टीटिव प्रोपागिशन होता है तो प्लांट का विचीटिव पर्ट रूट हो गया लीव्स हो गया ना ब्रांचे वह गया तो सब कि भी व्यक्टेट्ट्ट प्रॉपाइड लिए भी जाने ही विजिट्टिटेटिव प्रॉपाइडेट्टिव प्रॉपाइडेशन ने निकल जाते हैं छिए उसको हम एगर अगर पुछा जा तो ब्रायो फाइलम और नां याद रखना किसी पेड़ के ब्राइट को काट के लगा तो अब तो यससी कट करके आप लगाओ गये हैं उसके एक ब्राइब तो दूबारा से दूसरा जो रोस प्लांट वहां से निकल जाएगा तो जनरली कटिंग एक प्रॉसेस है जो क्या हो रहा है जिसमें सीड की जरूत नहीं पड़ती है बिना सीड वाले सीड ना भी हो रहा तो भी हम इस प्लांट को लगा सकते है तो विचिटेटी प्रॉपगेशन एक जी फाइदा होता है कि हम काट के सिर्फ लगा ले तो हो Mr. 작. और उसका अपना प्लांट बंट बंचाएगा यह ना प्लांट बंचाएगा वैले इंग्रें टॉण फॉरल इंक हो डेयररिंग् प्रॉसेस लेश्ट में हुता है लिए में प्रॉसेसों बहुत ज्यादा काम करता है नृइच्स पहम करता निक्सट अंस्प अब इसे पूद्ध आ कि बढ़ा डाल थे अपना नया पूदह वे घंपर अपने लगा उनु को जोड़ जाएगा इस में इस तरह से एक नया प्लांट मिलेगा आपको यहीं से बिना किषी मेहनत के जादा यहां से नया प्लांट मिलेंगा और यह आपको निववराइटि का वह तो इस पर से हम विजेटिव प्रोपागेशन को समंझ सकते हैं किसे बाइ राइंग कटिंग एंट ग्राफिटिंग धौ। तू मूर्ट एक तो नैच्रल एड आर्टिफिशल ना इन ना इन ना ना वी नॉद ऑ प्रोसेस ऑफ पार्व उसमें किसम होता है यह विजिट ओप्रफचिल होता है इन कहना पाटिफिशल ना कटिंग लेरिंग ग्राफटिंग इस तीन होते हैं बच्छो आठिफिशल विज कि टीन फाइदे वेग्याइटि अद्वाटेशिंग कर डिटीन इसवार्ट सब्सक्राइड जुडेन गर्ण। इसमें न पता हैं, सब्सक्राइब और गुजचा कि यह वहां वहां थे नहीं बडाएबक समय थीचप्राइब को एन फिर द्वासेशंट। और चौता होता है, इस इस एकनोमिकली बेनिफीशिल होता है, बच्छो, बहुत जल्द ग्रों कर जाएंगे, तो पैसे ही आप फ्रूट्स हो गया है, और फ्रूट्स को बेच हो पैसे में लेंगे आपको, यह आप नरसरी खोल लो अपना, है ना, इस प्रॉसस से, तो कहने का इकनोमिकली बेनिफीशिल हो, तो यह इसके चार फायदे है, चार फायदे, आपको लिख कहने, इसको लिख लो, रिपीट कर करके रो, पॉर्मेशन, क्या होता है, इस पुर्फॉर्मेशन, इस पूर्मेशन, बच्छो, राइजोपस में होता, ब्रेड के ऊपर आपने सबस्क्राइब कर giàं कुछते हैं सप्रक्शाइन कि अब है शीरे हैं इस घ्र्फान अब शेयरे वी प्रल्चीмы जभीत तर भ्रक्राइब पॉय सबस्ते हैं वुए भीते देंए उसके फोठि कर दो शॉलना सब्सरों थां करके बचा कर रखेगा जब यह बिल्कुल बहुत ज़्याद एफेक्टिव हो जाएगा तो जब एक सर्टें इंवर्मेंट में क्या करेगा यह इसको तोड़ देगा इस पॉरिंजी अपने आपको तोड़ेगा और सारे स्पूर्स यहां से क्या होंगे बाहर निकलेंगे और बियुराई वपास मना लेंगे का दर क्या है वह पूछा भी जाता है ऍपैह ऑक पिरिंजी यह कै क्या काम यहां पर जाथा लिगमा फ्यरकु नाजा जाता के कनी इस पूर्फर मिशनमें सो प्रेंजी जो है वह है वह अँनिप कोटिंग है ज जै उ स्भी अनिविं से नाहर प्रणे गोडाइन, इस तरह से आपके मंन में आ रहा है, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में खुला हो अमारा कमेंट बाक्स को बता दीजेंगा, यहुआ एक वीडियो में आपको सारे और से बनाद बना दू Одस ही वीडियो में आपके होंगे उसजिए नसी एक वूट करेंगे, लेकिन हम जो मेरी बस एक हीर क्वेस्ट है कि आप जो है महरत से पढ़ाई कीजिए और अगर आप हमारे चनल पर नए हैं पहली बार देख रहे हैं तो हमारे फैबल का हिस्सा बने लगे आप लाल वाल जो बटन सब्सक्राइब को से दबा दीजिए और अगर यह वीडियो में बहुत सारे लिंक्स मैंने दे रखे हैं अज इस लिंक पर आपको चैप्टर्स मिल जाएंगे और भी चैप्टर्स टम्टू के टम्टू साइंस से रेलेटेड ठीक है अच्छ क्लास 10 के मिलते हैं नेक्स चुड़े में तब तक क्लिए थैंक्यों समच और अगर एक्जा